आ गई तुम कबसे वेट कर रही हूँ चलो भार चलते हैं इतनी बिजी लाइफ में भी इनके पास लड़ने का वक्त है हाँ चलो अंदर ही चलते हैं कम से कम वहाँ थोड़ी शान्ती तो होगी चलो चलो मुझे तो लगता है कि इस दुनिया को बस एक बार थम जाना चाहिए लाइफ इस रेस ये बात किस ने की थी भाग के भी कहां तक पहुँचोगे और कितना भागोगे जिन्दगी को दौड बना के रखा है जिन्दगी जीनी होती है भागनी नहीं होती और तुम तुम भी पूला दिन्या तो सोती रहती हो या तो घुमती रहती हो बाहर जाके क्या करती हो तुम इनकी तरह भागती रहती हो क्या, अब क्या हुआ, ठीक है, अब मैं और कुछ नहीं बोलूँगी, तुम सो जाओ, चाचा, गेट खोलो ना, क्या एक खोलो को, अ मैं पर कूर। मतलब इतनी उपर से कूदना आसान नहीं है कूदने से पहले सोच लो और भी तरीके हैं यार मरने के कूद के मरने में तुम्हें दर्द भी होगा और दर्द तुम्हें वैसे भी लग रहा है अरे हो कौन तुम? निधी और तुम? इट इट तसंट मैटर अरे बता दो, नाम में क्या रखा है? वीर हाँ? वीर, वीर नाम है मेरा और कुछ? हाँ, तुम इडर से मत कूदो क्यों? क्यों कि इस बिल्डिंग में मैं रहती हूँ तो? अरे, तुम मुझे पुलीस को कॉल करना पड़ेगा फिर बेकार का ड्रामा होगा विच आ दो वाँट नहीं चाहिए ड्रामा तो जाओ ना यहां से यूँट बी इंवल्ड बट ना तो आम अल्रडी इंवल्ड देखो, अब तो या तो तुम यहां से जाओ या फिर मैं सेक्योर्टी को बुला दूंगी जेल में जाने का शौक तो नहीं होगा तुम्हें जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा मा, मा अरे वीद, तू आ गया? हाँ मा, पर आपने गाना क्यों बंद कर दिया? अच्छा, गाना सुनना है तुम्हें हाँ मा, गाउना साथ में गाते हैं, चलो ये गाना आपको कितना पसंद था मा कितनी खुश लगती थी या बहुत याद आती या अरे, तुम फिर आगए? प्लीज, लीव मी अलोन क्या हुआ? आज अलग ही मूड में हो तुमसे क्या मतलब? ठीक है, मत बताओ, कर लो suspense build अखिरकार, क्या हुआ था वीर के साथ? हर चीज मजाक नहीं होती अब तुम बताओगे नहीं तो और मैं क्या करो? तुम जानकर भी, कुछ समझ नी पाओगी अरे, बताकर तो देखो क्या हुआ? बोलो My parents are dead Because of me I अँछे इस बारें बात नहीं करनी It's too hard to even talk about it But नहीं मुझे इस बारें बात नहीं करनी सोचना भी नहीं है It's too hard, Niti It's too hard Veer, listen If you don't talk about it, it's okay But from personal experience Talking about it helps How did it help you? You know, Veer I had also taken your face But then I talked about it And that face was a little bit But the burden was still there, right? It did not go away But at least it gets easier Yeh toh sab bolte hain na yaar Haan, because it's true What if it doesn't get easier? But have you even tried talking about it? I wouldn't even know where to start Jo bhi tumhaare man mein aara hai Just say it Mujhe ya Sab kuch itna jaldi jaldi hua Uh, mein Uh, office Office mein parti thi May generally itna peeta nahin hu And I had to go to the house And I had to go to the house And I had to go to the house Maan ke call pee call A raha hai thai And there was such a noise Thin ki Mujhe kuchh suna hai nahi diya But a few days When I saw it Mujhe attention And I went to the party I had to go to the house And I had to go, try to the house And I got rid of it And I went to the house A hunger And I let it go पर मैं एक तम सुन हो गया था वीर फिर उस दिन से लेकर फ्यूनरल तक क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं बस याद है तो ये कि माने मुझे बोला था कि अगर मैं वहाँ होता तो शायद पापा जिन्दा होते है उसके बाद माने ना कुछ बोला ना खाया ना प्या मा की तबियत पुरी थरा खराब हो गई थी वो जैसे सद्मे में चली गई थी फिर एक राद उन्होंने मुझे अपने कमरे में बुलाया वो बहुत कमजोर लग रही थी उनकी आवाज में बहुत तर्थ था उन्होंने मेरा हाथ लिया और बोला गलतियां सबसे होती है बेटा अपना ध्यान रखना और उसके बाद वो वो भी मुझे छोड़के चली गई I'm so sorry वीर पर इस सब में तुम्हारी क्या गलती है मेरी क्या गलती है मैं अगर उस दिन ड्रंक नहीं होता तो पापा जिन्दा होते तुम्हारे पापा हॉस्पिटल पहुँच तो गए थे ना वीर वो फिर भी नहीं बच पाए इसका ब्लेम तुम कैसे ले सकते हो हाँ पर मैं कुछ तो कर सकता था मा ने भी यही कहा था तुम्हारी मा ने तो ये भी कहा था ना कि गलतीया सबसे होती है अपना ध्यान रखना ये बात तो नहीं मान रहे तुम उनकी वो तो उन्होंने सिर्फ इस ले कहा था क्योंकि वो बहुत कमजोर थी अपनी आखरी सांसे ले रहे ही थी मैं जानता हूँ शे दिद नॉट मीन इट वाट? सेरियसली वो उनकी आखरी विष थी I can't believe तुम उनकी आखरी विष को बे मतलब बोल रहे हो मेरे पापा अखरी वक में मुझे कुछ बोल भी नहीं पाई और तुम ऐसे क्या? तुम कब तक अपने आप से जूट बोलते रहोगे? वाट दू यू मीन? तुमारे परेंस के मनने का दर्द भी तुमें हो रहा है और उसका ब्लेम भी तुम खुद ले रहे हो तुम खुद भी बोल रही हो उससे मैं सिर्फ कन्फूज हो रहा हूँ अन्यवेस, इम लीविग ठीक है, जाओ अन्यवेस, तूम खुद रहा है ओ तुम आगए, थोड़ा लीट नहीं होगया आज तुम रात के तीन बजे पर यहां क्या कर रही हो ये बताओ तुम क्या करने आए हो आज गूदने का इरादा है फिर मजाख? और कुछ सूचता भी है तुम्हें? हसी मजाख के अलावा क्या है जिन्दगी? तुम फिर मजाख कर रही हो अच्छा ठीक है अब मैं मजाख नहीं करूँगी आओ बैठो और बताओ फिर क्या करने आये हो? तुमने जो मुझे पिछली बार बोला था बस वही बात मैंने दिमाग से नहीं निकल रही ऐसा क्या बोला मैंने? तुम ना सोचते बहुत ज्यादा हो पर निदी आज तक खुद को ब्लेम करता है हो और तुम्हारी बात भी शायद ठीक है मुझे कुछ समझ नहीं आरा इस आल सो कन्फुज नहीं आरा इस आल सो कन्फुज नहीं रॉस्ट्रेटिंग और दो नहीं नहीं दो वीर, देखो सुनो मुझे पता है कि तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो बहुत पेनफुल था बट मैंने भी लाइफ में तफ तेम्स देखे हैं और वीर, इस आल सबस्ट्रेटिंग एफ देखे हैं और मैंने डिएड कि मैं ऐसे नहीं जी सकती और अब मुझे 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 अब अन करना ही होगा अब I'm so sorry to hear that but if you don't mind me asking ऐसा क्या हुआ था थोड़ी लंबी कहानी है so जब मैं ग्यारा साल की थी तब मेरी मॉम की डेथ हो गई उसके बाद मेरे डाड नहीं मेरा खयाल रखा but when I was 16 मैंने उनकी हॉस्पिटल रिपोर्स देखी और मुझे पता चला कि उनको एक डिजीज है called huntingtons dad मैंने आपकी रिपोर्स देखी अरे वो वो तो कुछ भी नहीं है dad मैंने रिपोर्स पढ़ी आपने मुझे बताया क्यों नहीं बताने की कोई बात ही नहीं है मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैंने इसके सिम्टम्स देखे है why are you lying मैंने देखा है dad आप चीजे भूलने लगे हो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हो in fact अभी भी गुस्सा हो रहे हो कितने दिन से आप नोटिसिंग कि आपका मूट बहुत जल्दी बदलता है ये सब सिम्टम्स ही है are you even taking meds? मुझे दवाय की जरूरत नहीं है समझो तुम dad आप क्यों नहीं समझ रहे आपको meds लेनी होंगी और इसे accept करना होगा please मैं हूँ आपके साथ पहले कुछ साल तो ठीक था सब काम चल जाता था पर जैसे जैसे टाइम भीटता गया टाइड की कंडिशन और खराब होती गई एक टाइम ऐसा आया जब वो चल भी नहीं पाते थे उनका सारा काम मैं ही करती थी उनका सोना, खाना, पीना, नाना सब का ध्यान मैं ही रखती थी मेरे पास खुद के लिए टाइम ही नहीं था मैं अपने लिए नहीं सिर्फ उनके लिए जीती थी उनके मरने से पहले उनकी हालत इतनी खराब हो गई कि उनका बोलना भी बंद हो गया उनके मरते दम तक मैंने उनकी आखों में कितना कुछ बढ़ने की कोशिष की मैं देख सकती थी कि वो कितना कुछ कहना चाहते थे पर मैं वो कभी नहीं जान पाऊंगी I am so sorry Nidhi I can't even imagine what you went through No, it's fine. I've even made peace with the fact that I have it too क्या? हाँ, ये disease hereditary है, so even I have it अब तो तुम क्या करोगी? अब क्या? इसकी टेंशन लेने से क्या फाइदा? जितना टाइम बचा है, I'll make the most of it आखिरकार मुझे कुछ आइडिया तो है मैं कब मरने वाली हूं तो मेरे पास जितना भी टाइम है, उसे पूरी तरह जीऊंगी बट इसके सिम्टम्स तो तुम जानती होने थी तुम अपना ध्यान कैसे रखोगी? मैं अपने फ्यूचर के बारे में सोचकर अपना प्रेजन नहीं बरबाद करूंगी जैसे तुम अपने पास के बारे में सोचकर अपना फ्यूचर ही खतम करना चाहते हो चीने के लिए कोई वज़ा भी तो होनी चाहिए वीर, चीने के लिए वज़ा बनानी पड़ती है पर वीर, यूँ आफ टर लट गो अव यूर गिल्ट उस सिचुएशन पर तुमारा कोई कंट्रोल नहीं था तुमारी माँ की भी आखरी विश्य ही थी कि तुम अपना खयाल रखो पर अगर मैं आगे बढ़ता हूं तो वो बहुत मुश्किल होगा और मुझे डर है कि मैं उन्हें भूल ना जाओ तुमने कभी नहीं भूलोगे उनकी यादे हमेशा तुमारे साथ रहेंगी बलकि यही यादे तुमें आगे बढ़ने में मदद करेंगी I hope so Trust me I know it's tough but there comes a point in your life when there's nothing else to do but get better I think you're right तो फिर आप तो फिर कर फिर जाना मैं चाय बहुत अच्छी बनाती हूं प्रदिक पटवारी, देव्यानी, मुहे दुधानी, श्रेया पंचाल हम तही दिल से शुक्रियादा करना चाहेंगे लायली दत्ता और रहुलपुरी का सुनते रहेंगे पूंच